हुआ है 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 कि है एकला हम बात कर रहे थे पते कंगे ईयुक्रम निचे इसका यह प्रॉसिस है ऐसे ही अल्टर्नेट होता रहता है चलता रहता यह जैसे सबसे पहले किसी भी प्लावरिंग बनता है जाइगा शीड में डबलग हो जाएगा सीड को जब हम बोहेंगे ग्रो करेगा तो इस प्लांट पर फ्लावर आएंगे फ्लावर के दो मेल पार्ट पार्ट होते हैं मेल पार्ट और फीमेल पार्ट इसको मेल पॉर्मेशन होगा यानि मेल गैमीड बनेंगे ऑबई में ओव्यूल का फॉर्मेशन होगा पॉलन ग्रेंगों माइक्रोइस्पोर्स और जाता है सुनिए करते हैं कर नका साइब कम होता है ऑव्यूल से मेगा स्पॉर्ष का फार्मेशन हुता है यानि, ओव्यूल prochain मेगा स्पॉर्ष को बनाते हैं कि माइक्रोब्ल्ट कर देखा जाए कैसे लुए माइक्रोपौर मैं कुछ से दिखेगा कि यह पॉलर ग्रेल फांट के डो मेल फार्फ होते हैं एक छोटा पाट होता है बड़ा होता है है माइक्रो स्पोर यह आप जो देख रहे हैं यह माइक्रो स्पोर है यह माइक्रो स्पोर में गामीट को बनाने वाला तो इस से इसमें दो पार्ट होते हैं माइक्रो स्पोर के एक पार्ट को जो बड़ा पार्ट होता है वो कहलाता है इसका बज़ेटेटिव पार्ट यानि यह पॉलन ग्रेंग है पॉलन ग्रेंग की स्ट्रक्चर भी अगर एक्जाम में बनाने को आएगी तो आपको ऐसी बनानी है और जो दूसरा स्मॉल पार्ट होता है इसका वो कहलाता है इसका जनरेटिव पार्ट अजुआरिसलेटिव पार्ट होता है यहीं पार्ट बात Mний कर डिगए इस पॉम बनते हैं वह तब बनते हैं जब Ground Rain इस्टिग माट चला आता है यानि फीमेल के दिक्रेंग को यहां पे तो बत कि यहां देख वीजेगा ऐसे की आप कि यह फिमेल फार्ट है तो यह होता ऐस्थिगा यहां पर यह तो यहां जब यह जाता है कि यहाँ ऐसक ऊपर यहां पिए Saamanjanhk होगया जाकर गिरा तो यहां जब गरेगा तो यहां गिनेके बाद जear्मिनेट होता है तो यह तो यह तरह्वेट्टब मोरुनढन गिराक है इसके दो पार्ट है एक जनरेटीप पार्ट आइस इस पार्ट यह बनाएगा pollen tube को यानि यह इस तरह से द्रोग अन्ना शुन करेगा pollen tube बन जाएगा इससे pollen tube का formation होगा और यह जो generative part है इसका यह generative part convert हो जाएगा इसमें fuse होके यह convert हो जाएगा इस pump है यानि दो इस pump इसमें बन जाएगा दो इस pump का formation हो जाता है तो जो male gametophyte होते हैं वो male gametophyte है हमारे यह बाला portion जो आप यहाँ देख दो यह male gametophyte है जिसमें हमारी generative और budgetative cells आती है यह convert होती है इस pump है तो यहाँ से दो इस pump बने हो अब यह दोनों इस pump यहाँ से बनके आगे पोचेंगे fertilization में help करेंगे और female gametophyte होता है female gametophyte का formation कहाँ होता है अगर मैं इसी diagram में देखूं तो यह ऐसे ovule यह यह ovule है इस ovule के अंदर यहाँ यह female gametophyte में एक nucleus होता है यह female gametophyte है इस female gametophyte में एक nucleus होते हैं इसको हम embryo sap कहते हैं embryo sap यह embryo sap यह embryo sap female gametophyte female gametophyte से female gamet बनते हैं female gamet में यह बाला जो है यह female gamet है इसको हम बोल रहे हैं एक cell यह एक cell है अब इस एक cell को हम ओवन कह रहे हैं यह बाला एक cell और यह जो हम यहां से बन के आ रहे हैं यह थीज होते हैं इस process को हम fertilization कहते हैं fertilization के बाद जाइगॉड बनता है प्रीप्रोसेज चलते हैं तो इस तरह से फ्लॉवरिंग प्लांट में यूनिक टाइप का cell reproduction होता है वह मैं बताऊं कौन से टाइप का होता है इसको थोड़ा समय रेस कर रहा हूं यहां से यह यहां पर बता रहा हूं इसमें double fertilization होता है double fertilization होगा double fertilization मतलब है कि यहां से जो दो sperm बने है यह दो बार fertilization की process करते हैं पहली बार में क्या होगा पहली बार में जो egg cell है यह बाला egg cell यह यह egg cell huge होगा एक sperm के साथ यह पहले sperm के साथ पहला sperm जब यहां से यह हूं ऐसे करेगा ऐसे करके यहां पहुंचेगा tube cell के साथ-साथ tube cell जिरोग करेंगी और यहां पहुंचेगी तो पहला sperm जब release होगा तो पहला sperm egg cell के साथ fuse होगा तो एक egg cell के साथ एक sperm fuse हुआ इनके fusion से जो बना वो बना एंब्रो है यह सको हम कह सकते हैं यह बनेगा zygote यह zygote होगा 2N क्यूंकि egg cell भी N होती है इस प्रोसेस को हम बोलते हैं सिंगेमी क्या कहेंगे सिंगेमी अक्सर इस पर शॉर्ट नोट लिखने को आता है सिंगेमी पर तो अभी को याद रखना है सिंगेमी सिंगेमी formation of zygote यह zygote का formation होता है तो पहला double fertilization यह दो बार होना है तो पहली condition में यह process देखने को मिलता है दूसरी बार फिर क्या होगा दूसरी बार यह जो दो बीच में आप देख रहे हैं इनको बोलते हैं पॉलर नियुक्लियाई यह है पॉलर नियुक्लियाई अब पॉलर नियुक्लियाई के साथ दो इसपम चलके आ रहे थे एक इसपम एकसेल के साथ दूसरी बार नियुक्लियाई के साथ तो पॉलर नियुक्लियाई जारनेटि पॉईं है डेकर यहां तक दो नियुक्लियास है और इसपमें कि यह जब फियूज होगे तो इस condition को हम बोलते है ट्रिपल फ्यूजन होगा और ट्रिपल फ्यूजन के बाद बनता है पी एन यादि प्राइमरी एंडोस्पर्म नूक्लियस यह बनता है तो इस तरह से दो बार फर्टिलाजेशन गुआ तो इसलिए इसको डबल फर्टिलाजेशन गया तो इसको अगर किसी को दिक्कत हो तो मुझे कॉल करके पूर सकते हैं अगर किसी को परिशानी इसमारी उसमें निया हो अदरवाइस मैं आपको इसके नोट्स प्रोवाइट करा दूंगा इस पूरे को आप अच्छे टेस्ट वीडियो को देखें समझें उसके बाद पर आप नोट्स को करेंगे कि कर आए अधार्य की के वाह कि हुआ दो हुआ है